जिनके आपित्र दोश होता है, कालसरब दोश होता है, वास्तू दोश होता है, उनको ज्यादा कुछ नहीं करना होना, मारच एक बेल का फल लीजिए, क्या लेना है, बेल का फल, बेल पत्री का जो फल होता है, उसको ले लो, उसके अंदर का जो गुर्दा होता है, अंदर का भाग होता है उसको निकाल लीजिए और उस बेल के फल में आटा सेप कर उसमें शक्कर मिला कर उसको उसके अंदर भर लीजिए अमावस्या के दिन सुबहा दस बजे से पहले उस बेल फल में जिसमें तुमने पंजेरी भरी है आटा सेकर भराय सक्कर के साथ में उसको अपने घर में गुमाने के बाद में जिस जिसको कालसर्प दोश पताया है पित्र दोश पताया है या वास्तू दोश का इसमन बताया है घर में सब्दूर गुमाकर अपने परिवार का हाथ का इसपर्श कराकर पीपल के पेड़ के नीचे ता खड़ा खोरकर उस बेल पत्र के उस फल को दाब दीजिए उस फल को उसमें दबा जिए महाराज केवल एक अमवस्या करना रहता है पित्रों के दोश से मुक्ती मिलती है और हमारे घर के कारे सफल होना प्रारम्द हो जाते हैं कारे की सफलता होती है कारे में सफलता प्राप्त होने लगते हैं हम तो कई बार करते हैं महाराजी अगर ऐसा लगे किसी ओशद ही को आप आपने बहुत दिनों से ले रहा है कोई दमाई मानलो आप किसी भी दमाई को गरन कर रहा है और वो अच्छी लगी नहीं रही है वो शरीर को लगी नहीं पा रहा है और आप ठीकी नहीं हो पा रहा है पंदरा दिन हो गए आठ दिन हो गए बता हुतना की उतना ही ट्रिना है उ दोत को सब्सकր को अंदर का फंडरी में निचा चल रहा है पर रएवल में नहीं है शुगर तो सुभा इस्नान करकर कम से कम साडे, साथ बजे उसको पानी में गला दीजिए। और उस बेले के फल का गुरदा सा गला हुआ पानी शीव जी को ले जाकर समर्पित कर दीजिए। महाराज। उस पानी में से थोड़ा सा एक चम्मच पानी शिवजी पे चड़ा हुआ लेकर आजाईए उस पानी को जो बिमार वेत्ती है उसको ओषदी देने से पहले मात्र आधी चम्मच से भी आधा चम्मच उसको दे दीजिए भागवान संकर का शिरी शिवाय नमस तुभ्यम का